बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं हसान फरीद, आपका फिजिक्स टीचर। स्टूडेंट्स, आज हमारे पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है जिसको हमने कवर करना है, और वो है law of conservation of angular momentum. और इस आर्टिकल का स्पोर्ट्स और जिम्नास्टिक के साथ बड़ा ही डायरेक्ट रिलेशन है। तो आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं आज का आर्टिकल। स्टूडेंट्स, अगर आप law of conservation of angular momentum समझना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको एंगुलर momentum का पता होना जरूरी है। अगर आपको एंगुलर momentum का आइडिया नहीं है तो आप इससे पहले का लेक्चर देखिए और उसमें हमने एंगुलर momentum को बहुत डिटेल में डिस्कस किया है। मैं यहां पर सिर्फ दो मिनट में एंगुलर momentum के बारे में दो तीन इंपॉर्टेंट बातें समझा दूं जो आज के लेक्चर में जानना जरूरी है। जैसे कि आप देख रहे हैं, momentum तो आप लोगों ने चैप्टर नंबर थ्री में भी पढ़ा था, लेकिन ये एंगुलर momentum है, यानी कि ये किन चीजों का momentum है, वो चीजें जो रोटेट कर रही हों उनका momentum है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर ये मैं एक व्हील की एग्जांपल लूं, ये जो व्हील है ये रोटेट कर रहा है, तो मैं कहूंगा इस व्हील के पास एंगुलर momentum होगा। तो नाउ स्टूडेंट्स, एंगुलर momentum किनके पास होता है? स्पिनिंग बॉडीज के पास। It is a quantity which belongs to spinning bodies. दूसरी बात स्टूडेंट्स, अगर आप देखें एंगुलर momentum की डायरेक्शन क्या होगी, तो वो हमारे पास एक रूल है। मिसाल के तौर पर ये मेरे पास एक व्हील है, आप देख रहे हैं व्हील इस डायरेक्शन में जो है वो रोटेट कर रहा है। अब आप क्या करें, आप जो है वो अपने सीधे हाथ की, राइट हैंड की फिंगर्स को व्हील की रोटेशन में ही कर्ल करें और थंब को बिल्कुल सीधा रखना है। आपका जो थंब है वो ही एंगुलर momentum की डायरेक्शन बताएगा, यानी कि इस व्हील का एंगुलर momentum अपवर्ड है एक्सिस ऑफ रोटेशन में। तो ये दूसरी बात हुई कि एंगुलर momentum की डायरेक्शन कहां से पता चलती है, राइट हैंड रूल से। और ये भी हम लोगों ने सीख लिया यहां पर ही कि एंगुलर momentum की डायरेक्शन है और किन चीजों की डायरेक्शन होती है बेटा, वेक्टर्स की। तो इसका मतलब एंगुलर momentum एक कैसी क्वांटिटी है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। तीसरी और चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि एंगुलर momentum का फॉर्मूला, एंगुलर momentum का फॉर्मूला है L is equals to I omega. Omega क्या है? वो जो भी चीज स्पिन कर रही होगी, क्योंकि कोई ना कोई स्पिनिंग बॉडी होगी ना। ओमेगा क्या है? ओमेगा उस बॉडी का एंगुलर वेलोसिटी है, यानी कि वो बॉडी कितना तेजी से रोटेट कर रही है। जितना तेजी से रोटेट करेगी उसका एंगुलर momentum उतना ज्यादा होगा। मिसाल के तौर पर ये जो हमारे पास व्हील है इसका एंगुलर momentum बहुत कम है, क्योंकि उसकी घूमने की स्पीड जिसे हम एंगुलर वेलोसिटी कहते हैं बहुत कम है। लेकिन अगर इसकी एंगुलर वेलोसिटी बहुत ज्यादा हो जाए तो इसका एंगुलर momentum भी बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो इसका मतलब एंगुलर momentum एक तो एंगुलर वेलोसिटी पर डिपेंड करता है। अब ये आई क्या है? I is called moment of inertia. मैं इसे एम ओ आई लिखता हूं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ये भी एक पूरा आर्टिकल है जो हम लोगों ने पढ़ा है। यहां पर बस ये बता दूं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया यानी कि I is equal to M into R square, यानी कि अगर आप एंगुलर वेलोसिटी ना बढ़ाओ, अगर आप एंगुलर वेलोसिटी ना बढ़ाओ, आप आई बढ़ा दो, यानी कि या तो मैस बढ़ा दो या बॉडी का रेडियस बढ़ा दो, स्पिनिंग रेडियस, दोनों सूरतों में आई बढ़ जाएगा और इससे भी एंगुलर momentum ज्यादा हो जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर मैं उसी व्हील की बात करूं, इसका एंगुलर momentum जो है वो वेक्टर की फॉर्म में आपको दिख रहा है। अब जरा इमेजिन करें, अगर मैं इतनी ही स्पीड से घूमता हुआ, इतनी ही स्पीड से घूमता हुआ एक भारी व्हील लूं जिसका मैस ज्यादा हो, तो फिर आप देखेंगे कि अब उसका एंगुलर momentum ज्यादा होगा। तो स्टूडेंट्स, ये कुछ चीजें थी जो आप लोगों को मालूम होनी चाहिए कि एंगुलर momentum जो है वो क्या है। लेकिन अब हम स्टार्ट करेंगे आज का लेक्चर। भाई law of conservation of angular momentum, conserve रहने का मतलब होता है कांस्टेंट रहना, चेंज ना होना। तो यानी कि हमें अल्फाजों को देखकर पता चल रहा है कि कोई लॉ है जो कहता है कि जब कोई बॉडी स्पिन कर रही हो तो उसका एंगुलर momentum कंजर्व रहता है, कांस्टेंट रहता है, चेंज नहीं होता। और यही डेफिनेशन है law of conservation of angular momentum की। Now student जरा देखिए, सबसे पहले मैं इसको डिफाइन कर दूं कि what is law of conservation of angular momentum. तो law of conservation of angular momentum क्या कहता है कि कोई भी बॉडी स्पिन कर रही हो तो उसका एंगुलर momentum चेंज नहीं होगा, कंजर्व रहेगा। यानी कि मैं कह सकता हूं कि टोटल एंगुलर momentum किसका, ऑफ ए स्पिनिंग बॉडी, आप रोटेटिंग बॉडी कह सकते हैं, आप body moving in a circular path कह सकते हैं। मैं सिंपल रखता हूं, total angular momentum of a spinning body remains constant, change नहीं होगा। कब तक? जब तक कि आप कोई टॉर्क ना लगाएं। तो याद रखिएगा, remains constant unless acted upon by some unbalanced torque. तो किसी भी बॉडी पर अगर टॉर्क ना लग रहा हो, अनबैलेंस्ड टॉर्क, तो फिर उसका जो एंगुलर momentum है वो चेंज हो ही नहीं सकता। ये है बेसिकली हमारा law of conservation of momentum, angular momentum. और मैं अगर आसान अल्फाज में कहूं तो मैं यूं कह सकता हूं कि एंगुलर momentum का सिंबल तो एल है, तो किसी भी बॉडी का इनिशियल जितना एंगुलर momentum होता है फाइनली भी उसका उतना ही एंगुलर momentum होता है, यानी कि एंगुलर momentum चेंज नहीं होता, एंगुलर momentum जो है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। और स्टूडेंट्स याद रखिएगा, ये लॉ इतना इंपॉर्टेंट है कि ये लॉ अगर आप कायनात के बड़े से बड़े स्टार्स और गैलेक्सीज को स्टडी करें या आप कायनात के छोटे से छोटे पार्टिकल्स, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स को स्टडी करें, ये दोनों extremes law of conservation of angular momentum को फॉलो करती दिखाई देती हैं। इसका मतलब this law is applicable, ये लॉ एप्लीकेबल है कहां से कहां तक? From cosmological scale, cosmological scale बहुत बड़ा स्केल, यूनिवर्स का बहुत बड़ा स्केल, जैसे गैलेक्सीज, जैसे सितारों का बहुत बड़ा झुरमट आप स्टडी कर रहे हो, उसमें भी law of conservation of angular momentum follow हो रहा होता है। तो कॉस्मोलॉजिकल स्केल से लेकर टू माइक्रोस्कोपिक स्केल, बहुत छोटे स्केल तक अगर आप मॉलिक्यूल्स को, एटम्स को स्टडी करें तो वो भी law of conservation of angular momentum को फॉलो कर रहे होते हैं। तो इसलिए ये लॉ बड़ा यूनिवर्सल लॉ है। हाँ स्टूडेंट्स याद रखिएगा, ये सारा आर्टिकल आपको पेज नंबर 112 के ऊपर नजर आएगा। और याद रखिएगा इस आर्टिकल की कोई मैथमेटिकल डेरिवेशन नहीं है, सिर्फ एक्सप्लेनेशन है। तो मैं भी लिखने से ज्यादा चीजें समझाने पर फोकस करूंगा। Now student सबसे पहले आप याद रखिएगा, मैंने आपको डेफिनेशन बताई है और ये डेफिनेशन और इक्वेशन आपको पेज नंबर 112 की बिल्कुल स्टार्टिंग 2-3 लाइनों में यहां पर दिखेगा। और फिर ये जो मैंने बात कही है ना कि this law is applicable from this scale to this scale, micro, microscopic scale तक, ये भी आपको पेज नंबर 112 पर इस पैराग्राफ की इस लाइन में आपको ये बात नजर आएगी। Now students हम लोगों ने देखा कि ये लॉ तो कहीं भी अप्लाई हो सकता है, कैसे अप्लाई करना है वो तो अभी बात की बात है, लेकिन कहीं भी अप्लाई हो सकता है। फिर भी अगर मैं एक सिंगल स्पिनिंग बॉडी लूं ना, जिसमें सिर्फ एक बॉडी हो, जैसे जमीन रोटेट कर रही है, जैसे कोई और प्लैनेट रोटेट कर रहा है, जैसे हमारे पास कोई शख्स जो है वो एक एक्सिस पर रोटेट कर रहा है, एक सिंगल स्पिनिंग बॉडी, अगर मैं ऐसी बॉडी को स्टडी करूं तो मेरे लिए law of conservation of angular momentum को पढ़ना, स्टडी करना थोड़ा सा आसान हो जाएगा। इस वजह से वैसे ये हर जगह एप्लीकेबल है, लेकिन यहां जो मैं एग्जांपल्स आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा जो बुक के अंदर हैं और वो एग्जांपल जो बुक के अंदर नहीं है, वो दोनों एग्जांपल्स में मैं कोशिश करूंगा एक बॉडी हो, एक स्पिनिंग बॉडी हो, सिंगल स्पिनिंग बॉडी हो, और ये बात आपकी बुक भी यहां पर कह रही है कि सिंगल स्पिनिंग बॉडी को जो है वो पढ़ना इट इज रेडिली, यानी मतलब बहुत आसान है, उसको आसानी से पढ़ा जा सकता है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात जरा तवज्जो से सुननी है स्टूडेंट्स। देखिए, law of conservation of angular momentum कह रहा है एंगुलर मोमेंटम चेंज नहीं होगा, but angular momentum is a vector quantity. Vector क्या होता है? जिसके पास दो चीजें हों, number one magnitude, number two direction. तो बच्चों अगर मैं कह रहा हूं एंगुलर मोमेंटम चेंज नहीं होगा, इसका मतलब एंगुलर मोमेंटम का मैग्नीट्यूड भी नहीं चेंज होगा और डायरेक्शन भी नहीं चेंज होगी। और मैं इन दोनों चीजों को अलग-अलग डिस्कस करूंगा। तो मैं अब डिस्कस करूंगा law of conservation of angular momentum का पहला पार्ट, जिसमें मैं ये बताऊंगा कि एंगुलर मोमेंटम का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रहता है, और फिर मैं कुछ ऐसे एग्जांपल्स दूंगा जिनमें मैं आपको बताऊंगा कि एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन, याद है डायरेक्शन राइट हैंड रूल वाली, भूलना नहीं उसको, वो इसलिए मैंने बताई थी। तो एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन भी चेंज नहीं होगी। तो स्टूडेंट आइए स्टार्ट करते हैं यहां से। तो स्टूडेंट्स मैं इसको लिख सकता हूं कि कंजर्वेशन, किसकी conservation? Of magnitude of angular momentum, angular momentum के मैग्नीट्यूड का कंजर्व रहना। फिर हम डायरेक्शन की बात करेंगे। नाउ स्टूडेंट्स इसके लिए मैं कुछ एग्जांपल्स आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि हमारे पास, मैंने बताया कि इनिशियल जितना एंगुलर मोमेंटम, फाइनल भी उतना ही एंगुलर मोमेंटम, यानी एंगुलर मोमेंटम चेंज नहीं हो रहा अगर टॉर्क नहीं लग रहा, कोई अनबैलेंस टॉर्क नहीं लग रहा, यानी कि दूसरे अल्फाज में आपका सिस्टम क्या हो, आइसोलेटेड हो। ये याद रखिएगा, जब मैं कहता हूं ना कि कोई बाहर से फोर्स या बाहर से कोई टॉर्क नहीं लग रहा, तो इसका मतलब मैं कैसे सिस्टम की बात कर रहा हूं, आइसोलेटेड सिस्टम की बात कर रहा हूं।
आइसोलेटेड सिस्टम वो होता है जिसमें बाहर से कोई फोर्स ना लग रही हो, लेकिन आइसोलेटेड सिस्टम उसको भी कह सकते हैं जिसमें बाहर से इतनी थोड़ी फोर्स लग रही हो कि हमारे आंसर पे फर्क ना आए। Now students, जैसे कि मैंने आपको बताया एंगुलर momentum का फार्मूला, एंगुलर momentum का फार्मूला ये मैंने आप लोगों के सामने लिखा है आई इंटू ओमेगा। तो जरा देखिए, initial L is equal to I omega. Initially मैं कह सकता हूं I one omega one, और बाद में उसका एंगुलर momentum हो गया आई टू ओमेगा टू, और इनका प्रोडक्ट जो है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। अब यहां से सारी इंपॉर्टेंट बात स्टार्ट होती है। स्टूडेंट्स, पेज नंबर 112 के ऊपर ये एक एग्जाम्पल आप लोगों को बुक ने दी हुई है जिसमें एक शख्स जो है वो एक पूल में डाइव कर रहा है और फिर इसी को एक्सप्लेन किया इस पूरे पैराग्राफ में। स्टूडेंट्स, ये पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक शॉर्ट क्वेश्चन भी बनता है जो आपकी एक्सरसाइज में मौजूद है, जिसमें वो कह रहा है कि why a pool diver change his body positions. Pool diver अपनी बॉडी पोजीशंस क्यों चेंज करता है? तो ये अब जरा तवज्जो से सुनने वाला आर्टिकल है। मैं इसको यहां पर आप लोगों के सामने सिर्फ एक्सप्लेन करूंगा। अगर आप लोगों को ये जानना हो कि ये लिखना कैसे है तो याद रखिएगा आपने एग्जैक्ट इस पैराग्राफ को यहां से लेकर यहां तक एज it is लिख देना। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं क्या होता कुछ इस तरह से कि आप लोगों ने देखा होगा कि एक शख्स जो है वो ओलंपिक्स में अगर टेक पार्ट कर रहा है तो जब वो पूल डाइविंग करता है तो वो जब छलांग लगाकर ब-, अपनी पोजीशन चेंज करता है तो अचानक से उसकी रोटेशन बड़ी तेज हो जाती है। अब ये बड़ी जबरदस्त एक, अ, ऑब्जर्वेशन है, लेकिन ऐसा क्यों होता है यही जानना आज का हमारा आर्टिकल है। Now students, जरा तवज्जो से देखिएगा। हम इसको सोचते हैं कि वो शख्स जैसे ही डाइव करने के लिए आया उसने छलांग लगाई। मैं यहां पर स्टॉप करता हूं, जरा इस पोजीशन को देखें। आप देख रहे हैं ये पोजीशन बिल्कुल स्ट्रेच है, बिल्कुल उसके हाथ भी खुले हुए हैं, पांव भी खुला हुआ है। इस सूरत में अगर आप इसकी बॉडी के सेंटर से एक तरफ का डिस्टेंस देखें, इसे मैं कह देता हूं ये आर है। Now students जरा तवज्जो करें, बॉडी स्ट्रेच पोजीशन में है, आर बहुत ज्यादा है। अब हमें मालूम है कि आई किसके बराबर होता है, एम आर स्क्वायर। ये मैंने आपको एंगुलर momentum में भी बताया था। अब आर ज्यादा है, बॉडी का साइज ज्यादा है, जब आर ज्यादा होगा तो आई भी ज्यादा होगा, यानी कि मैं कह सकता हूं कि इस वक्त ये शख्स जो है ये क्योंकि स्ट्रेच पोजीशन में है तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत ज्यादा है, यानी कि आई की वैल्यू बहुत ज्यादा है। अब मैं वैल्यू फिक्स नहीं कर रहा, सपोज करें, सपोज करें आई की वैल्यू थी, एक बात कर रहा हूं 25, और ओमेगा जो है वो फोर है, तो 25 इंटू फोर कितना हुआ? 100 हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि इस वक्त जो बॉडी बिल्कुल स्ट्रेच पोजीशन में है, इसका एंगुलर momentum 100 है। अब law of conservation of angular momentum क्या कहता है? अगर इस पर कोई टॉर्क नहीं लगेगा तो इसका एंगुलर momentum 100 ही रहेगा। Now students, ये आगे चल के क्या करता है? ये आगे जाकर अपनी बॉडी को एक बड़ी ही कंसाइज पोजीशन में ले आता है, अपने घुटनों को अपने पेट के साथ लगा लेता है। इसे बोलते हैं क्लोज टक पोजीशन। और आपकी बुक जो है वो ये डिस्कस कर रही है कि जब वो बॉडी स्ट्रेच पोजीशन में थी, it has large moment of inertia, लेकिन फिर वो शख्स क्या आ गया? क्लोज टक पोजीशन में। क्लोज टक पोजीशन का मतलब है कि वो इस तरह की स्टेट में आ गया। अब जरा देखें, बॉडी का साइज कम हो गया क्योंकि सारा मैस उस सेंटर के करीब हो गया। अब अगर आप सेंटर से बॉडी के किनारे तक का डिस्टेंस देखें, यानी कि आर, तो वो पहले के मुकाबले में बहुत कम है। इसका मतलब स्टूडेंट्स are कम हो गया। जब पहले याद है ना ये 25 था और ये 4 था, जब आर कम हो गया, आर कम होने का मतलब है मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो गया। पहले मोमेंट ऑफ इनर्शिया 25 था, अब कम हो गया होगा। सपोज करें मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है वो कम होकर 25 से 5 हो गया। अब आपको मालूम है स्टूडेंट्स कि टोटल एंगुलर momentum चेंज नहीं होना, क्योंकि law of conservation of angular momentum कहता है कि एंगुलर momentum अगर 100 है तो 100 ही रहेगा। लेकिन हमने बाहर से, बाहर से कोई फोर्स लगाए बगैर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम कर दिया। अब 5 को किससे मल्टीप्लाई करें तो 100 आए? आपको मालूम है 5 को 20 से मल्टीप्लाई करें 100 आएगा। तो इसका मतलब अगर मैं एंगुलर momentum को 100 ही रखना चाहता हूं तो मेरे पास सिर्फ एक चॉइस है, और वो ये कि मैं ओमेगा की वैल्यू को 20 कर दूं। और ओमेगा क्या था स्टूडेंट्स, याद आया? ओमेगा तो हमारे पास उस चीज की एंगुलर वेलोसिटी यानी कि उसके घूमने की स्पीड थी। तो इसका मतलब अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगा तो घूमने की स्पीड अपनी ज्यादा करनी पड़ेगी बॉडी को, ताकि law of conservation of angular momentum उतना ही रहे। तो स्टूडेंट्स यही वजह है कि जब वो शख्स इस तरह की पोजीशन में आता है तो उसके बाद उसको बहुत सी कलाबाजियां मिलती हैं, उसकी रोटेशन बड़ी तेज हो जाती है और फिर वो गिरता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास अगर बॉडी चाहे तो एक्स्ट्रा कलाबाजियां ले सकती है अगर वो क्लोज टक पोजीशन में आ जाए। ये जो एक्स्ट्रा कलाबाजी है इसे बोलते हैं एक्स्ट्रा समरसॉल्ट्स। तो ये बात आप लोगों की बुक ने लिखी है कि एक्स्ट्रा समरसॉल्ट्स मिलते हैं, एक्स्ट्रा कलाबाजी लगती है। तो जब भी आप किसी बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम कर देंगे तो बॉडी की एंगुलर वेलोसिटी बढ़ जाएगी। किस लिए? एंगुलर momentum का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रखने के लिए। तो स्टूडेंट्स, ये जो सारी बात मैंने आप लोगों को बताई है एग्जाम्पल्स में, ये आप लोगों ने लिखने किस तरह से, मैं पहले ही बता चुका हूं पेज नंबर 112 के ऊपर जिस तरह से वो पैराग्राफ लिखा है और उसमें जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जैसे एक्स्ट्रा समरसॉल्ट का और स्ट्रेच पोजीशन का और क्लोज टक पोजीशन का, ये सारी बातें आप लोगों ने वहां पर मेंशन करनी है। Now students, book ने इसकी एक एग्जांपल दी, लेकिन आप जरा साइड पर इसी पेज के एक और इंफॉर्मेशन देखिए। ये इंफॉर्मेशन में वो क्या बता रहा है कि एक बीकर है और ड्रॉपर से उस बीकर में हम कुछ लिक्विड के ड्रॉज फेंक रहे हैं और वो बीकर रोटेट कर रहा है। अब इससे क्या होगा, अब जरा देखिए law of conservation of angular momentum क्या कहता है। वो कहता है कि अगर ये एक खास स्पीड से बीकर घूम रहा है तो ये इसकी एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा, लेकिन जब आप ऊपर से ड्रॉपर से ड्रॉप फेंकेंगे तो आप सिस्टम का मैस ज्यादा कर रहे हैं। अब जब आप सिस्टम का मैस ज्यादा कर रहे हैं, मैस ज्यादा होने से भी तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ जाता है, और जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ेगा तो एंगुलर वेलोसिटी अपने आप को कम करेगी ताकि उतना ही आंसर रहे। तो यहां पर याद रखिएगा इसका आंसर ये है कि जैसे जैसे मैस जो है वो उसमें गिरता रहेगा, आहिस्ता आहिस्ता ये पूरा सिस्टम स्लो डाउन होता रहेगा। तो हमने क्या सीखा कि भाई law of conservation of angular momentum कहता है कि moment of inertia has an inverse relation. Moment of inertia का इनवर्स रिलेशन है किसके साथ? With angular velocity. Angular velocity यानी कि हम कह सकते हैं ओमेगा और आई का इनवर्स रिलेशन है। अगर आप आई इंक्रीज करेंगे तो ओमेगा को अपनी वैल्यू को डिक्रीज करना पड़ेगा। क्यों भला? ताकि इनका जो प्रोडक्ट है, इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो चेंज ना हो। तो अगर आप इसको डबल करेंगे तो ये हाफ हो जाएगा, अगर आप इसको थ्री टाइम्स इंक्रीज करेंगे ये थ्री टाइम्स डिक्रीज हो जाएगा, अगर आप इसको फोर टाइम्स इंक्रीज करेंगे ये फोर टाइम डिक्रीज हो जाएगा, ताकि जब इनको मल्टीप्लाई करें तो आंसर वही का वही आए, और इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो तो एंगुलर मोमेंटम है, यानी कि दूसरे अल्फाज में नेचर चाह रही है कि एंगुलर मोमेंटम जो है स्पिनिंग बॉडीज का वो हमेशा कांस्टेंट रहे। स्टूडेंट्स, एक और एग्जांपल मैं आप लोगों को दिखाता हूं। जरा आप लोगों ने भी ये देखा होगा कि ये जो डांसर्स होते हैं जो स्केटिंग करके डांस करते हैं, जब ये भी इस तरह की पोजीशन में आए तो अचानक से फास्ट हो जाते हैं। तो इसकी क्या रीजन है स्टूडेंट्स? वही रीजन है कि जब ये इस तरह की पोजीशन में आते हैं अपना मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम कर लेते हैं, क्योंकि ये स्क्वीज हो जाते हैं, बिल्कुल अपने हाथ भी करीब ले आते हैं। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम तो एंगुलर वेलोसिटी अपने आप को क्या करेगी, ज्यादा करेगी। बिल्कुल इसी तरह से एक और एग्जांपल देखते हैं स्टूडेंट्स, ये तो आप लोगों ने भी नोट की होगी। अगर आप एक धागे से एक पत्थर बांध कर इस तरह से अपनी उंगली पर घुमाएं तो जैसे जैसे ये पत्थर आपकी उंगली के करीब आता जाएगा ये तेज होता जाएगा। ये आपने नोट भी किया होगा। लेकिन ऐसा क्या हो रहा है, जरा देखें स्टूडेंट, जैसे जैसे वो उसके करीब आ रहा है मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो रहा है, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगा तो एंगुलर वेलोसिटी बढ़ेगी, क्योंकि हम लोगों ने देखा कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एंगुलर वेलोसिटी के साथ इनवर्स रिलेशन है। बिल्कुल इसी तरह से एक और एग्जांपल जो आपकी बुक की एक्सरसाइज में डिस्कस हुई है, और वो ये है कि अगर हमारे पास ये शख्स इस तरह से बैठा हुआ है एक जगह पर और वो रिवॉल्विंग चेयर के ऊपर बैठा है और इसने एक बहुत ही हैवी डंबल्स पकड़े हुए हैं और इसकी जो पोजीशन है वो कुछ इस तरह से स्ट्रेच है, यानी मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत ज्यादा है। अब जरा ये घूमते हुए अगर अपने हाथ करीब ले आए तो क्या होगा? तो बड़ी आसान सी बात है कि जब ये अपने हाथ करीब लेकर आएगा फिर से इसने मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम किया, और जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगा तो एंगुलर वेलोसिटी बढ़ जाएगी, तो इसकी स्पीड भी, घूमने की स्पीड, एंगुलर वेलोसिटी बढ़ जाएगी। ये बहुत सी एग्जांपल्स हैं जो किताब ने डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट तरीके से दी हुई, मैंने उनको एक ही जगह पर आप लोगों के सामने रख दिया। Now students, ये देखा आप लोगों ने कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया और एंगुलर momentum का स्पोर्ट्स में, जिम्नास्टिक में, डांस में कितना ज्यादा रोल है। और ये आपकी बुक जो है पेज नंबर 113 पर साइड इंफॉर्मेशन में कह भी रही है कि हमारे पास जो एंगुलर momentum है वो स्पोर्ट्स में, जिम्नास्टिक में, आइस स्केटिंग में बहुत ज्यादा यूजफुल है। तो आपने देखा कि वाकई में नेचर के अंदर, कुदरत के अंदर एक ऐसा लॉ है जो एंगुलर momentum के मैग्नीट्यूड को कंजर्व रखना चाह रहा है, चेंज नहीं होने दे रहा। अगर आप चेंज करने की कोशिश करते हैं मोमेंट इनर्शिया को तो ओमेगा यानी एंगुलर वेलोसिटी खुद अपने आप को एडजस्ट करती है ताकि दोनों का प्रोडक्ट चेंज ना हो। अगर आप इसको डबल करेंगे वो हाफ हो जाएगा। अब आखिरी बात स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था एंगुलर momentum कैसी क्वांटिटी है। एंगुलर momentum तो एक वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर को अगर कंजर्व रखना है, कांस्टेंट रखना है, चेंज नहीं करना, तो उसका मैग्नीट्यूड चेंज ना हो ये काफी नहीं है, बल्कि उसके साथ साथ आपको उसकी डायरेक्शन को भी चेंज नहीं होने देना। अब जरा हम डिस्कस करते हैं डायरेक्शन को। Now student discuss करते हैं कंजर्वेशन ऑफ, पहले हम क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर momentum, अब डिस्कस करेंगे direction of angular momentum. Now students, तवज्जो से सुनने वाली बात है। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि एंगुलर momentum की डायरेक्शन कहाँ होती है। अगर ये मेरे पास एक स्पिनिंग बॉडी है तो आप लोग राइट हैंड रूल से थंब जो है वो उसका एंगुलर momentum बताएगा। तो अगर एंगुलर momentum कांस्टेंट रहना है तो ये जो एंगुलर momentum की डायरेक्शन है ये भी चेंज नहीं होगी। मैग्नीट्यूड तो चेंज होना नहीं है, लेकिन ये भी नहीं चेंज होगी। तो पेज नंबर 112 के बिल्कुल एंड पर बुक यही कह रही है कि क्योंकि एंगुलर momentum एक वेक्टर क्वांटिटी है तो फिर हमारे पास direction also should remain constant. अब जरा देखिए स्टूडेंट्स, इसको कैसे लिखूंगा मैं? मैं ये कहूंगा कि direction of angular momentum change नहीं होगा, लेकिन एंगुलर momentum की डायरेक्शन कहां है? एक्सिस ऑफ रोटेशन में। यानी कि मैं ये भी कह सकता हूं कि the direction of axis of rotation remains same, change नहीं होगा। कब तक? वही बात, अनलेस, जब तक के acted upon some unbalanced torque. ये जो मैंने आप लोगों के सामने ये लिखा है, ये पेज नंबर 113 के ऊपर जो ग्रीन लाइन है ये उसमें लिखा है। तो बच्चे कहते हैं कि सर क्या ये angular momentum law of conservation of angular momentum की डेफिनेशन है? ऐसा नहीं है, ये law of conservation of angular momentum के एक पार्ट की डेफिनेशन है, डायरेक्शन वाले पार्ट की। क्योंकि law of conservation of angular momentum में सिर्फ डायरेक्शन नहीं आती, बल्कि law of conservation of angular momentum में डायरेक्शन के साथ साथ मैग्नीट्यूड भी आता है। पहले हम लोगों ने मैग्नीट्यूड डिस्कस किया था, तो पेज नंबर 112 के एंड पर बुक ये भी कह रही है कि हम लोगों ने इससे पहले मैग्नीट्यूड डिस्कस किया था, अब हम डायरेक्शन को डिस्कस करेंगे। नाउ स्टूडेंट्स, ऐसी कौन सी एग्जांपल्स मैं आपको दिखाऊं जिसमें डायरेक्शन भी चेंज नहीं होती, यानी एक्सिस ऑफ रोटेशन जिस डायरेक्शन में है वो उसी डायरेक्शन में रहेगा। उसमें एक सबसे जबरदस्त एग्जांपल जो इवन बुक ने भी कोट की है वो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि आप लोगों को मालूम है जमीन अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही है। ये जो एक्सिस है जो कि बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है बल्कि थोड़ा सा स्लांट है, ये जो एक्सिस है इसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होती, जब भी वो सूरज के गिर्द रिवॉल्व करता रहेगा ये उसकी डायरेक्शन रहेगी। दूसरे अल्फाज में यही उसके एंगुलर momentum की डायरेक्शन है। यानी यूनिवर्स के हिसाब से अगर आप देखें तो एंगुलर momentum जो है वो जमीन का हमेशा कांस्टेंट रहेगा, मैग्नीट्यूड भी और साथ साथ डायरेक्शन भी, उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही। हालांकि आप देखेंगे कि चांद की ग्रेविटी भी है, दूसरे जो दूर सितारे हैं उनकी ग्रेविटी भी जमीन पर एक्ट कर रही है, लेकिन वो इतना कम टॉर्क प्रोड्यूस कर रहे हैं कि वो नोटिसेबल चेंज नहीं लेकर आता। तो ये पेज नंबर 113 के एंड पर जो हमारे पास डिस्कस किया उसने, वो ये अर्थ की एग्जांपल उसने कोट की है और उसने बताया कि there is no noticeable difference in the direction of angular momentum of earth. तो अर्थ के एंगुलर momentum के डायरेक्शन जो है वो चेंज नहीं होगी। एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूं। आप लोगों ने देखा होगा कि एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसे हम कहते हैं लट्टू, जिसे आप बचपन में खेले होते हैं, ठीक है ना। अब वो लट्टू अगर आप इस तरह से खड़ा करें तो वो फौरन गिर जाएगा, ग्रेविटी उसको ओवरकम कर लेगी। लेकिन जब आप इस लट्टू को बड़ी तेजी से रोटेट करते हैं तो आप देखते हैं उसका एंगुलर momentum का वेक्टर बिल्कुल स्ट्रेट है और वो स्ट्रेट ही रहेगा। इसका मतलब अब ग्रेविटी उसको इतना ज्यादा तंग नहीं कर पा रही। क्यों भला? क्योंकि भाई उसके पास एंगुलर momentum है ना, और एंगुलर momentum क्या चाहता है? एंगुलर momentum कंजर्व रहना चाहता है, एंगुलर momentum चेंज नहीं होना चाहता। तो डायरेक्शन को मेंटेन करने के लिए ये जो लट्टू है ये बिल्कुल इसी तरह से मूव करता रहेगा, जिसको हम इंग्लिश में टॉप कहते हैं। Now students याद रखिएगा, यहां मैं एग्जांपल बुक वाली लिख देता हूं कि direction of axis of rotation of earth remains fixed, बिल्कुल फिक्स रहती है एज कंपेयर टू या as reference to universe around us. हमारे इर्द गिर्द की यूनिवर्स के लिहाज से अगर हम देखें तो जमीन का जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो चेंज नहीं होता। स्टूडेंट्स आप लोगों ने देखा कि इस आर्टिकल में किस हद तक एप्लीकेशन डिस्कस हो सकती है, और अभी ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं की। मिसाल के तौर पर फिर मुझे एक चीज याद आ रही है, आप लोगों ने ये स्पिनर्स यूज किए होंगे। इन स्पिनर्स में एक बड़ी खास बात है, अगर आप एक बड़ी तेजी से घूमते हुए स्पिनर को हाथ में पकड़ें, आपका एंगुलर momentum इस स्पिनर का बिल्कुल ऊपर होगा। अब जरा इमेजिन करें, जब आप इसको थोड़ा सा टिल्ट करेंगे, आपको ना ऐसा करते हुए बड़ी फोर्स फील होगी, जैसे आपका, आपकी फोर्स लग रही है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आप एंगुलर momentum की डायरेक्शन चेंज कर रहे हैं भाई, और बॉडी इतनी आसानी से एंगुलर momentum की डायरेक्शन चेंज नहीं होने देगी। तो अगर आपके पास स्पिनर है तो अभी आप इसको जरूर देखिएगा कि इसको इस तरह से रोटेट करते हुए क्या आपको थोड़ा सा मसला हो रहा है, फोर्स या टॉर्क फील हो रहा है। तो ये था स्टूडेंट्स हमारा आज का आर्टिकल। I hope कि आपको ये चीजें अंडरस्टैंड हो गई होंगी। आप मजीद सर्च करें और इसकी और बहुत सी एप्लीकेशंस देखिए। आपसे मुलाकात होगी अब इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए।